नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपने सरकारी आवास को अब कोविड केयर सेंटर में तब्दील कर दिया है और सरकार से आदेश मांगा है कि उसमें इलाज करने की इजाज़त दे।
ए, एगो रामकृपाल जी का ले लीजिए।
हमारे साथ बिहार के स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey हैं, उनसे बात करेंगे।
रामकृपाल भैया
सर, नेता प्रतिपक्ष ने अपने सरकारी आवास को कोविड केयर सेंटर बना दिया और सरकार से आदेश मांगा है।
देखिए, किसी भी जगह पे अस्पताल नहीं बनाया जा सकता और कहीं भी बिछावन लगा के अस्पताल का रूप नहीं दिया जा सकता। मैं इतना ही कहूँगा, मैं तो अपना काम करता हूँ, मैं स्वास्थ्य मंत्री हूँ, कोई राजनीतिक बयान नहीं देना चाहता। ये तो सब राजनीति करने वाले लोग ऐसा कर रहे हैं। मैं इतना कहूँगा कि जिम्मेवार आदमी को जिम्मेवारी के साथ काम करना चाहिए।
सर, अस्पतालों में आप लगातार जा रहे हैं, देख रहे हैं, व्यवस्थाएं मुकम्मल हैं, क्या स्थिति लग रही है?
आप देख रहे होंगे कि लगातार मरीजों की संख्या घट रही है, किसी चीज़ की किसी को कोई अब कठिनाई परेशानी नहीं है, किसी भी दिन हम लोगों ने परेशानी नहीं होने दिया। प्रत्येक दिन सुबह से रात तक जग के हमारे चिकित्सकों ने, चिकित्सा कर्मियों ने, अधिकारियों ने, सभी लोगों ने परिश्रम करके व्यवस्था को बनाए रखा और लोगों को राहत पहुंचाई।
लॉकडाउन जो बिहार में लगा है उसका असर देखने को मिला है क्या? लॉकडाउन को और एक्सटेंड करना चाहिए?
नहीं, डेफिनेटली आप देखेंगे कि जब से लॉकडाउन लगा है उसका लाभ मिला है, जो हमारी स्वास्थ्य सुविधाएं हैं उनका भी लाभ लोगों को मिला है। तो सारी व्यवस्थाओं ने ऐसा स्थिति बनाया है जिसमें अब रिकवरी रेट हम 90% के पास पहुंच गए हैं और पॉजिटिविटी रेट घट के लगभग 4.6% के आसपास आ गए।
लॉकडाउन आगे बढ़ने का बढ़ाना चाहिए?
नहीं, ये तो अभी माननीय मुख्यमंत्री जी का स्तर पे समीक्षा होगी। 25 तारीख तक लॉकडाउन है, अभी आज तो 5-6 दिन बाकी है, तो अभी और नज़दीक आएगा तो उसके बाद मुख्यमंत्री जी सभी संबंधित लोगों से बातचीत करके तय करेंगे।
अच्छा सर, एक सवाल, अस्पतालों में वेंटिलेटर रखे हुए हैं लेकिन उनका उपयोग नहीं हो पा रहा है।
नहीं, देखिए, ये बहुत कम संख्या में ऐसा है। राज्य के अंदर 950 से अधिक वेंटिलेटर है और इसके अलावा 400 से अधिक वेंटिलेटर प्राइवेट संस्थानों के अंदर है और उससे लोगों को सेवा दी जा रही है। जो हमारे सरकारी संस्थानों में वेंटिलेटर्स हैं, हमारे एम्स के अंदर I G M S, P M C H, N M C H या सारे मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल और आज 15 से ज़्यादा सदर अस्पताल है जहाँ पर वेंटिलेटर्स का लाभ लोगों को दिया जा रहा है।
तो ये थे हमारे साथ बिहार के स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey, जिनका साफ कहना था कि अस्पतालों में लगातार ये पहुंच रहे हैं और अस्पतालों की व्यवस्थाएं भी दुरुस्त नज़र आ रही हैं और बिहार में जो लॉकडाउन लगा है उसका असर भी देखने को मिला है, संक्रमित मरीजों की संख्या में कमी आई है। Nisheth Thakur, DTV Bharat, Patna.